ताजबाग उमरेड रोड स्थित हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट में पूर्व अध्यक्ष और पूर्व सचिव द्वारा करोड़ों की हेराफेरी का मामला सामने आया है, जिसकी शिकायत हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के नवनियुक्त अध्यक्ष प्यारे खान और सचिव अहमद अली ने कराई। हालांकि अब इन सारे आरोपों का हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के पूर्व अध्यक्ष शेख हुसैन ने बीसीएन समक्ष बात करते दरमियान खंडन किया और कहा कि हमने एक पैसे का भी गबन नहीं किया और हमने ईमानदारी से काम किया।
सक्करदरा पुलिस थाना अंतर्गत कुछ दिनों पहले ताजाबाद उमरेड रोड स्थित हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट में पूर्व अध्यक्ष और पूर्व सचिव द्वारा करोड़ों की हेराफेरी का मामला सामने आया था। हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के नवनियुक्त अध्यक्ष प्यारे खान और सचिव अहमद अली ने शिकायत दर्ज कराई कि पूर्व अध्यक्ष मस्का साथ जागनाथ बुधवारी निवासी शेख हुसैन अब्दुल जब्बार ने ट्रस्ट के एक करोड़ अड़तालीस लाख तीन सौ उनासी रुपए और पूर्व सचिव इकबाल इस्माइल वेलजी ने एक लाख पंद्रह हजार दो सौ सात रुपए अपने व्यक्तिगत खाते में ट्रांसफर करा है। ट्रस्ट नियमों के तहत ऐसा करना कानूनी अपराध है, जिसके चलते उन्होंने शिकायत दर्ज कराई। लेकिन अब इन्हीं आरोपों का हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के पूर्व अध्यक्ष शेख हुसैन ने खंडन करते हुए कहा कि ताजबाग का घोटाला हुआ है या नहीं, इसकी पहली जांच होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मेरी छवि खराब करने या किसी राजनीतिक षड्यंत्र के चलते मुझ पर ये आरोप लगाए गए हैं।
ताजबाग ट्रस्ट में घोटाला होने के आरोप आप पे लगाए गए हैं, क्या बताना चाहोगे?
नहीं, ताजाबाद में घोटाला,
इधर देखकर ही बात करनी।
हाँ देखिए, घोटाला बोलना अलग बात है, घोटाला हुआ कि नहीं हुआ ये तो पहले जांच करना चाहिए। नई कमेटी आई, उन्होंने बिगर जांच किए घोटाला हुआ करके बोल दिए। आज दस साल पुराना मामला है, 2011 से। मेरा कहना है कि जब ताजाबाद ट्रस्ट के हम मैं चेयरमैन बना और बाद में वहाँ की कैसी हालत थी, तीन लाख रुपए पेटी में आते थे और बाकी तो कोई आवक नहीं थी वहाँ पर में। उसके बाद हमने अपना काम शुरू किया और शुरू करने के बाद हमने सबसे पहले जो मस्जिद एक बहुत छोटी सी थी वो उसको मस्जिद को बनाने का भी काम हमारे दिमाग में था मेरे सबसे पहले, कि वहाँ लाखों लोग आते हैं और नमाज बाहर सतरंजी और रोड के ऊपर में नमाज पढ़ते हैं और उससे बड़ी ये होती है, इतना बड़ा हिंदुस्तान से बाबा जान को मानने वालों की वहाँ भीड़ रहती है, तो उसके हिसाब से मस्जिद होना। तो मैंने मस्जिद जो वहाँ के हमारे आ, पुराने इमाम साहब थे उनको बुलाकर हमने मस्जिद को वहाँ का तामीर का मस्जिद का काम शुरू करने के लिए फातिहा दिए, मुफ्ती साहब को बुलाया और हमने वहाँ का मस्जिद का काम शुरू किए। जब मस्जिद का काम शुरू किया हमने तो लोग बोले थे कि अभी कहाँ से बनाएंगे, कैसे बनाएंगे। हमने बोले जो भी है ये बाबा ताजुद्दीन ही बनाएंगे। हम जो भी काम करते थे वहाँ बाबा ताजुद्दीन को साक्ष्य रखकर उनको ही बोल के हम वहाँ पर अपना काम करते थे। जब सब मस्जिद बनी तो वहाँ ऐसा हाल था कि वहाँ तो पैसे ही नहीं थे, लेकिन एक बार काम शुरू किए तो रुकना नहीं चाहिए। मैंने मस्जिद के लिए ये बाबा जान को बोलकर, मैं बाबा जान से हर चीज़ बोलकर काम करता था। हमने दस टन लोहा लाया, पाँच टन लोहा लाया, अपनी मार्केट के अंदर में बहुत वैल्यू है, दो सौ बोरे सीमेंट लाए, ये लाए, सब पैसे लाए हमने वहाँ वहाँ से ख़रीद के लाए। हमने कई मार्केट में चंदा नहीं किया, कुछ हमारे ऐसे जो लोग थे जिनको बोला कि हमको कोई लोहा दो, उन्होंने लोहा दिया। और ऐसा सब पैसे से हमने वहाँ पर लाए और जो पैसा फिर बाद में मैंने पेमेंट किया अपने अकाउंट से। तो हमारा कहना है कि वहाँ पैसा नहीं था अकाउंट से पे, पे हमने पे, पेमेंट किया और इस तरीके से चलते रहा काम। हमने वहाँ पर आवक का जरिया बढ़ाने की कोशिश की। जो तीन लाख का मेला जाता था उसको पच्चीस लाख, फिर चवालीस लाख, फिर पैंतालीस लाख तक के आज वो अट्ठा यानी मतलब एक करोड़ के करीब करीब वो ठेला मेला जाने लगा। तो वो पैसा जो आया तो वो हमारे काम मस्जिद के काम आता था। और आता था कब पैसा वो? जब मेला होता था, उर्स होता था बाबा का, जब भी पैसा आता था। उसके पहले उसके लिए भी हम लोग कई चीज़ें उधार ला लेते थे, कई चीज़ें कर लेते थे, लेकिन हम बाद में पेमेंट कर देते थे। इस तरीके से ये था। इनका कहना है कि तुमने आ, अपने खाते में पैसा डाले। अरे भाई, हमने अपने खाते में पैसा डाले, लेकिन अगर पैसे बाबा का पैसा बच गया होगा तो वापस बाबा के खाते में हमने अकाउंट पे डाले ना, उसके अंदर वो तो देखना चाहिए आपने। आपने कितने निकाले वो देख लिए, अब वो भी बराबर है कि नहीं मालूम नहीं, अंदाज से आंकड़े डाल दिए। और आपने हमने उसमें देख लिए कि अकाउंट देख लो। और सबसे बड़ी बात क्या है कि आज दो पुराना मामला है, दस साल पुराना, और तुम ग्यारह से सोलह की बात कर रहे हो। हम सोलह के अंदर में हमको अचानक हटा दिया गया जब उर्स का मामला था, हमने उर्स की पूरी तैयारी कर लिए थे, समझे क्या। और उसके दो चार चार छः आठ दिन पहले टेंडर होने वाला, और टेंडर के पहले हमको हटा दिया गया, वहाँ से हटा दिया गया। तो वहाँ पर हमने कुबड़े साहब को, कुबड़े साहब ने चार्ज लिए। कुबड़े साहब ने चार्ज लेने के बाद आज कुबड़े साहब सोलह से इक्कीस तक के क्या कर रहे थे भाई? हमने वहाँ पर में ऑडिट किए। हमारे हमारे ऑडिटर था जोशी साहब और ढोक करके दो जन थे। उन्होंने ऑडिटर ने ऑडिट करके पंद्रह तक पूरा कंप्लीट कर रख दिए। और इकबाल जी जो सेक्रेटरी है उसको कुबड़े साहब रोज़ बुलाते थे, साल भर उनके साथ जाता था और सब पूरे उनके उनको मालूम नहीं था ना उनके अकाउंट ये वो वो रसीद ये रसीद, पूरा अकाउंट उसने अपने इकबाल जी ने उनको समझा दिया। समझाने के बाद पूरा अकाउंट उन्होंने सब अपना बराबर कर लिए। और उसके बाद में जो हमारे वहाँ के ऑडिटर थे जोशी साहब, और जोशी साहब और ढोक को उन्होंने एकदम तुरंत बदला दिए। और कोई नीलावार करके कोई है या कोई तो भी उन्होंने उनके बिल्डिंग में रहता है कोई तो भी ऑडिटर, वो उसको उन्होंने वहाँ पर में ऑडिट के लिए रखे और इनको वो वहाँ से कर दी। हमारा कहना क्या है साहब कि पाँच साल छः साल में अगर कुबड़े साहब को कुछ दिखा होगा तो ये हमको एक नोटिस दे सकते थे, बुला के बोल सकते थे कि भी ये तुम्हारा ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, क्या है ये बताओ, इसका हिसाब दो। तो हम उनको समझा के देते। पाँच साल तक क्यों चुप बैठे हो? और अभी नई कमेटी आई और कमेटी को आते से ही ये पिछले ट्रस्ट ने क्या किया, ये है ना काम करना तो छोड़ दिए और पिछले ट्रस्ट ने क्या करे किया और उसने क्या किया उसके पीछे भिड़ गए। हाँ हमारा कहना है कि इनको ये किसने कुबड़े साहब ने दिया, किसने दिया, इन्होंने कौन से आधार के ऊपर ये बोल रहे हैं, समझे क्या? ये नई कमेटी आई तो ये कम से कम हमको एक बार बुलाती, बुला के बात जान पहचान के लोग हैं ना, ऐसा तो नहीं कि परिचित लोग नहीं है, एक मेरे को सलाम करने मिलने वाले, अगर बुलाते कि भाई ऐसा ऐसा हुसैन भाई ऐसा ऐसा है तो हमारा हमारा वर्षन भी तो कम से कम पूछ लेते। उसके बाद तुमको जो करना है वो करो ना। अगर हमको तुमको अकाउंट नहीं मिलता, हमारे इसमें कोई धांधली मिलती तो तुम कार्रवाई करने के लिए पूरी तरीके से खुले हो, लेकिन पहले समझ तो लो। आपने हमको नोटिस दिया, हमने नोटिस का जवाब दे दिया आपको, आप बोलते उनको नोटिस, अरे भाई सात दिन आठ दिन का टाइम दिए, हमने स्पीड पोस्ट से नोटिस का जवाब दिया, हमने एक उनको पर्सनल भी मैंने भेजा।
INBCN समक्ष बात करते हुए उन्होंने आगे कहा कि हमने भेजे गए नोटिस का प्रति उत्तर भेजा है। जब उनसे पूछा गया कि क्या उनके नवनियुक्त अध्यक्ष प्यारे खान से इस संदर्भ में कोई बात हुई है, तो उनका कहना था कि उनकी इस संदर्भ में प्यारे खान से कोई बात नहीं हुई है। इस दौरान उन्होंने नई कमेटी के सदस्यों पर आरोप लगाए और कहा कि मेरे कार्यकाल में जब भी किसी ने ताजाबाद परिसर में गलत काम करने का प्रयास किया, उसका मैंने साफ तौर पर विरोध किया और ताजाबाद परिसर में कोई भी गलत काम नहीं होने दिया और एक रुपए का कमीशन भी नहीं लेने की जानकारी इस दौरान उन्होंने दी। इस दौरान उन्होंने नए गठित समिति को नसीहत दी और कहा कि नई समिति बेबुनियादी गड़े मुर्दे उखाड़ने की कोई जरूरत नहीं है। साथ ही कहा कि नई समिति को हमारी ओर से पूरा समर्थन दिया जाएगा और आगे उनकी ओर से अच्छा कार्य किया जाए, यही अपेक्षा है।
एक करोड़ अड़तालीस लाख तीन सौ उनासी हजार आपके खाते में ट्रांसफ़र किए गए, ऐसा भी आ, उस शिकायत में किया कहा
हाँ। अरे उन्होंने शिकायत में की है, लेकिन वो गलत है ना, उनका जो उनका जो आंकड़ा है और वो जो सब चीज़ गलत है। वो हमारा कहना है कौन से आधार पे बोल रहे हैं, इसलिए हमने उनको नोटिस का जवाब दिया। ये देखो, ये ताज़ा बस ट्रस्ट का स्टाम्प है इसके ऊपर में, और ये उनको जवाब है। ये हमने जवाब दिया, तुम जवाब तो पढ़ लेना था कम से कम। और हमने तुमको बोले कि कौन से आधार पे तुम निकाल रहे हो, वो हमको कागज़ फागज दो, ऑडिट रिपोर्ट दो, सब कुछ दो, तुम हमको दो या हमको बुलाओ या कुछ तो करो ना, समझे क्या? या उन्होंने कुछ भी नहीं किया और उठा के पुलिस में कंप्लेन कर दी। हमको पीआई का फ़ोन आया, बोले ऐसा ऐसा मिला सब, हमने जवाब तो दे दिए, जो जवाब हमारा है तुम भी ले लो वो जवाब हमारा, नहीं तुमको हमसे बोले ओरली बयान लेने का है, तो हम गए थे वहाँ पर में, घंटा आधा घंटा बैठे, उन्होंने हमसे जो भी बात करना करी, और हमको बुलाएंगे तो हम और जाएंगे उनके पास में, हमको क्या उसमें तकलीफ है कि ये करने की ना। तो हमारा कहना क्या है, ये जानबूझकर मेरे को बदनाम करने के लिए, और कुछ तो भी ऐसा लगता है कि राजनीतिक ये षड्यंत्र है।
नए जो अभी आए हैं प्यारे खान, इनसे आपकी बातचीत हुई है इस पर?
हाँ, एक बार बातचीत नहीं हुई, एक बार उनसे मेरी बातचीत नहीं हुई, मेरी उनसे बातचीत हो तो मैं उनका एक बार ऐसे ही लगाया था फ़ोन उनको, तो शायद बिजी होऊंगा तो मेरा अभिनंदन तो कर देते उनका, कम से कम आए हैं तो जो भी नए आए, तो उन्होंने उठाया नहीं था या उनको बराबर भीड़ भाड़ में होंगे, लेकिन उनका मेरे को कभी कोई फ़ोन नहीं आया ना कोई कुछ नहीं आया। अब वहाँ पर मैं इस कमेटी के अंदर में जो लोग आए हुए हैं उनका तो रिकॉर्ड देख लो पहले। ये राजा, ये राजा कौन है? ये बाबा ताजुद्दीन की ज़मीन सफ़ी बाबा की दरगाह है, बाबा की दरगाह है वो हम मानते हैं, लेकिन दरगाह की आड़ के अंदर में वहाँ पर अपनी दुकानदारी चलाता है। पाँच हज़ार स्क्वायर फुट की ज़मीन अपने नाम से करने की हमारे टाइम पे कोशिश किया था इसने, जो हमारे इकबाल वेलजी और हमने लोगों ने होने नहीं दिया। उसके एक बार बड़े पिताजी की डेथ हो गई थी, तो इसने वहीं अपना सफ़ी बाबा की दरगाह में उसने अपनी उनकी कब्र खोद ली है। अरे भाई ये बाबा दरबार का दरबार है, इतना बड़ा कब्रिस्तान है जहाँ ताजुद्दीन बाबा के मामू मुमानी वहाँ पर में दफनाए गए हैं, तो कब्रिस्तान किसके लिए? वहाँ बहुत झंझट चली, दोपहर की मैयत थी, वो शाम हुआ, बहुत उसने कलेक्टर इधर उधर से अपना जो भी फोर्स लाने का किया कि भाई हम यही दफनाएंगे। हमने बोले उनको वहाँ हम दफनाने नहीं देंगे, इसलिए नहीं देंगे, कोई वो बाबा भी नहीं है और वहाँ तो भी कब्रिस्तान ही बन जाएगा ना, मिनी कब्रिस्तान बन जाएगा, कल इनको दफना देंगे और कोई होगा तो बोलेंगे ये करो। तो इस तरीके से उसको हमने कोई काम गलत ढंग से करने नहीं दिया। और ताजाबाद के अंदर में कोई भी गलत काम करता था उसका हमने विरोध किए, उसके लिए हमारे को कोई थोड़ी देर के लिए दुश्मनी हुई कोई परवाह नहीं, लेकिन हमने बाबा के हक में काम किया, इसलिए वो अभी सेक्रेटरी बना हुआ है। तो उसको लगता है कि हुसैन भाई को किस तरीके से डिमोलाइज करना, किस तरीके से बेइज्जती करना, इस प्लानिंग के अंदर में ये कर रहे हैं। लेकिन ये सब चीज़ हमारा काम बाबा जानते हैं, बाबा ने देखा है, इसका तो फैसला बाबा करेंगे ना। बाबा बैठे हैं ना, बाबा नहीं ऐसा है ना सब चीज़ बाबा लोग जाते हैं हज़ारों लोग, तो बाबा उनकी उनकी मुरादें तो बाबा सुनते ही है कि नहीं। हमने आज वहाँ पर छब्बीस हज़ार स्क्वायर फुट की मस्जिद बनाई साहब, आज वो छः सात करोड़ की मस्जिद है, और उसमें तो कोई एन आई डी का गवर्नमेंट का पैसा नहीं है ना, वो पैसा तो हमने ही ट्रस्ट से लगाया ना, और पूरी मस्जिद हमारे हाथ से बनी। ऐसा ही है, ये बाद में कुबले साहब ने कुछ बनाया, कुबले साहब ने थूक पालिश ये उधर मार्बल लगा लो वो लगा लो, वो, उस, उसके सिवा कुछ नहीं, पूरी मज, पूरे स्लैब छब्बीस हज़ार का, और पूरा अंदर में आखिरी आखिरी में तो ईद के पहले हमने बत्तीस लाख का जो है ना मेंबर बनाया, वो प्योर यानी मार्बल का बनाया, वो भी देखा होगा। सारा काम हमने किया। तो सात करोड़ रुपया जो लगा है वो कहाँ से हमने लाए, कैसा लाए, क्या लाए, वो बाबा जानते हैं और हम जानते हैं। वो कोई गवर्नमेंट के पैसे का तो नहीं था। अब एक सौ बत्तीस का करोड़ का काम हुआ साहब, कमीशन <laughs> कितना होता है, हमने एक पैसा नहीं लिया। हमने बोले यहाँ एक नंबर का काम होना, जो मार्बल बोले वही मार्बल लगना चाहिए, जो चीज़ बोले वही चाहिए। हमने नहीं लिए ना, लेकिन हमारे बाद में बाकी के लोगों ने तो उसका वो भी कमीशन लिया, लेकिन हमको उसकी चिंता नहीं, हमने ईमानदारी से काम किया बाबा क्या। और ये तो इस तरीके से ये वो राजा को क्या काम है, इकबाल जी ये बोले, अरे अपना वो अपनी दुश्मनी भुनाने के लिए, एक हमके हमारे को परेशान, हमारी को यानी बदनामी करने के लिए, तो किससे कुछ होता नहीं है। लोगों को nagpur शहर के अंदर में शेख हुसैन को बहुत अच्छे से जानते हैं। मैं मौलाना कलाम आज़ाद बोर्ड में रहा, मैं टेलीफोन एक्सचेंज कमेटी में रहा, जहाँ तो माली माल था ना, तो आज हमने जितने भी काम किए एक पैसे का मेरे को दाग नहीं है। और आज ताजाबाद के अंदर में इतना काम किया, कोई बोलेगा कि एक स्क्वायर फुट ज़मीन मैंने वहाँ पर मैं कहीं किसी को दिया फुकट में, बिल्कुल नहीं दिया। लेकिन मेरे एक रिश्तेदार का वहाँ पर छः सौ फुट का मकान था, उसका तोड़ दिया गया, तो उसको भी मैं अपनी वो ज़मीन नहीं दिया। इस तरीके से मैंने वहाँ पर ताजाबाद में ईमानदारी से काम किया। अभी नई कमेटी आई है, इन्होंने एकदम आए प्रेस कॉन्फ्रेंस ले लिए, कोई तरीका थोड़ी है ना साहब, प्रूफ हो जाए, सब चीज़ हो जाए, उसके बाद में करो ना तुमको जो करना है। तो हमारा नोटिस का जवाब तो दे दें, नोटिस गया ये तो पढ़ लेना चाहिए ना, ये सब इंक्वायरी है ना, ये तो मैटर है ना अभी पड़ा हुआ।
उनका कहना है कि 28 जून को जो है उन्होंने शिकायत दर्ज समिति द्वारा आपको नोटिस दी गई थी, उसका जवाब नहीं आने पर शिकायत दर्ज की गई।
हम्म। अरे भाई जवाब आया दो दिन के बाद मेरे को मिला एक तारीख को, मैंने उनको दस तारीख को मैंने उनको ये जवाब दिया। मेरा कहना है कि मान लो एक दो दिन अगर लेट भी होता है तो उससे क्या इतना कौन सा ये हो रहा है, देखना चाहिए ना। मेरा मतलब ऐसे एक दो दिन में कोई होता है क्या? यानी अभी बड़े बड़े लोगों को सीआईडी की इसकी आई जाती है, जाते नहीं, ये करते दो दिन, तो क्या एकदम क्या लोगों को जब उठा के वारंट निकाल देते, ये कर देते क्या? अभी बड़े बड़े कांड बड़े बड़े देख रहे पढ़ रहे ना अपन, नहीं जाते लोग, हाँ, या कुछ बहाना कुछ तरीका बताते हैं, अरे कोई कारण होगा ना। हमको जब जो जवाब दो एक दिन आपको मिला वो दो दिन पहले भी जा सकता था, समझ है क्या? हमारा हमको जिससे बनाना था, हमारे एक साथी था वो उस दिन नहीं था यहाँ पर, दो दिन तीन एबसेंट था, समझे क्या? ये सब दुनिया भर का कुछ भी कारण रहता है, corona चल रहा है nagpur शहर के अंदर में, सब बातें हैं, तो उसमें जवाब तो दे दिए थे ना हमने। और तुमने जवाब देने के बाद में तुम पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंट करते हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस तो आप प्रेस में तो बाद में देते ना आप न्यूज़, आपके ही कहना है चैनल पे बोल रहे हैं कि अपने इसमें नहीं करना। हमारा कहना है कि हमने जो सोलह तक के सोलह के बाद इक्कीस तक कुबड़े साहब थे, कुबड़े साहब ने क्या किया? कुबड़े साहब ने क्यों नहीं हमको नोटिस भेजा? कुबड़े साहब ने क्यों नहीं हमको इतला दिया? ऑडिट रिपोर्ट क्यों नहीं बताई गई है? और ऑडिटर, हमारे जो ऑडिटर ताजाबाद ट्रस्ट के थे उसको बदलने का क्या कारण है? हमारा कहना क्या है इसकी जो अकाउंट से खाते में गए होंगे, हमारे पास बैंक के अंदर में अकाउंट टू अकाउंट डाले हुए भी पूरे पूरे हमारे पास आंकड़े हैं। अकाउंट का है वो, बैंक का अकाउंट तो कोई चेंज नहीं कर सकता ना। मेरी तुम चार पांच रसीदें जो भी मैंने वहाँ पर लोगों के बिल दिया, वो तुम बिल की हेरा फेरी इधर उधर वो कर सकते, करे होगे, समझे क्या? कोई बिल उन्हें तुमने लगाए होंगे, नहीं लगाए होंगे, लगाए होंगे, लेकिन बैंक के जो स्टेटमेंट है मेरे पास में, समझे क्या, मैं वो दूंगा ना इनको कि मैंने कितने बैंक में से कितने निकाला था और कितने बैंक के अंदर में जमा किए। अगर बैंक में निकाले हुए बैंक में अगर जमा हो गए तो काय का उसके अंदर में घोटाला और काय की उसमें बात कर सकते हैं आप? तो ये इस तरीके की बात है। क्या है, ऐसी कमेटी हमारे पहले भी कमेटी आती, समझे क्या? लेकिन इस तरीके से जो ताजाबाद में तुम काम करने के लिए आई नई कमेटी, अच्छे से प्लानिंग बना के काम करना चाहिए, समझे क्या? गड़े मुर्दे उखाड़ कर बेमतलब का एक वातावरण को ख़राब नहीं करना चाहिए, समझे क्या? और जो भी है हमारा उनको काम, अच्छे काम करने में हमारा उनको पूरी तरीके से साथ है। और जो है, और आज तुमको, तुम अभी तुमको महीना भर ही पंद्रह बीस दिन नहीं हुए ना साहब, इनको आने को एक महीना हुआ, एक महीना हुआ। अब राजा भी कौन से आया? क्रिश्चियन कोटे से आ गया। क्रिश्चियन लोग नहीं है क्या? लफड़े करके तुम अपनी बोला भी गए ना, पॉलिटिकल कमेटी बनकर आई है और राजनीति कर कर तुम ताजाबाद में जो है राजनीतिकरण करोगे तो ये अच्छी बात नहीं है। ताजाबाद जो है ये एक पूरे सब देश के आने वाले हिंदू मुस्लिम सब लोगों का एक मानने वाले बाबा का जगह है। वहाँ आते हैं तो वहाँ राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए और बेमतलब हम किसी की, किसी को उसके अंदर में बदनाम करने की कोशिश नहीं करना चाहिए, उसको थोड़ा सा अच्छे से छानबीन करना चाहिए और जब जाके ऐसा कहीं ना कहीं अपना बोलना चाहिए। हमारी उन लोगों से यही हुआ, ये तो कहना है, समझे क्या? और तुम पूरा अभी तुम समझ तो लो पूरा, किसी के बगैर में किसी ने कागज़ दे दिया और एकदम दौड़ गए, ऐसा तो होता नहीं है ना। हमारा कहना। और मेरा जहाँ तक सवाल है, मैं हर चीज़ का कोई भी बात होगी उसका हर चीज़ का मेरे पास में प्रूफ है, मैं जवाब दूंगा। जब जब भी कोई बात आएंगी हम लोग उसके लिए तैयार है। बाबा जान का जहाँ तक सवाल है, हम एक रुपया खाए नहीं और खाएंगे नहीं और खाते नहीं, समझ है क्या? हिसाब का है, हिसाब हिसाब आप अकाउंट अपनी जगह, अकाउंट को बराबर तरीके से एक देखना चाहिए। राजनीतिक दृष्टिकोण से बेमतलब बदनामी करने के हिसाब से उन्होंने इस मा, इस जो मामला है इसको नहीं लेना चाहिए। और वो उन्होंने आए, हमने काम किए, आज जो बना हुआ है ताजाबाद, समझे क्या, आज जो जितना खूबसूरत बना हुआ है, वहाँ पर अभी आए थे हमारे बड़े बड़े नेता आए थे, वहाँ पर आर्किटेक्ट का स्वागत किया उन्होंने, ठेकेदारों का स्वागत किया उन्होंने, काम करने वालों का स्वागत किया। अरे भाई हम तो उनका, उनको मान, उन अच्छे आदमी है, लेकिन उन्होंने कम से कम जिन्होंने जो ट्रस्ट ने काम किया, जो कमेटी ने काम किया, उसका भी अभिनंदन एक बार कर लेते तो और तारीफ हो जाती उनकी। और जो सरकार ने पैसा दिया 132 करोड़ रुपया, उसका भी अभिनंदन कर लेते तो क्या बिगड़ता। अरे ठेकेदार आर्किटेक्ट वो तो माल के लिए करते हैं ना, उनका क्या लेना देना है, समझिए क्या? कोई भी काम होता प्लानिंग से तो होता ही है ना। लेकिन जो बना है ताजाबाद, ये nagpur शहर के अंदर में आज जो सौंदर्यीकरण हुआ है, वो मैं, मैं बाबा जान के करम से और मैं शेख हुसैन इकबाल जी और अब सबने मिलकर उसको ईमानदारी से हमने काम किया है। और हमारे साथ तो लोग भी नहीं थे ना, उस तरीके से अच्छा जो काम हुआ है वो अच्छा रहना चाहिए और आगे अच्छा बने, यही हमारी अपेक्षा है।
एक और जहां ट्रस्ट के नवनियुक्त अध्यक्ष प्यारे खान की ओर से पूर्व समिति पर आरोप लगाए जा रहे हैं, वहीं दूसरी ओर पूर्व अध्यक्ष शेख हुसैन द्वारा उन सभी आरोपों का खंडन किया जा रहा है। साथ ही नई समिति पर आरोप भी लगाए जा रहे हैं। अब इस आरोप प्रत्यारोप के सिलसिले में जीत किसकी होगी, ये तो वक्त ही बताएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।